ओम स्री गनी सायनम दूस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक स्वागत हैं दूस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच दिसंबर मंगलवार के रासी फल के बारे में कीह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ म समय समय पर आप लोगों तक हमारी इने वीडियो पहुंस सकें चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों के लिए मंगरवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज अचानक धनलाब प्राप्ति के आपके लिए अनेको योग बन रहे हैं और आपकी परियसानियां दूर हो सकती हैं आप अपने करम पर भरोसा रखते हुए अपने कामकाज को बहतर दिशा देने का प्रियास करें जिससे समय के नुसार आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकें दोस्तों साथिसाथ उन्नत आपको प्राप्त होगा विध्यारती अपने लक्ष के प्रती एकागर चित रहेंगे तथा उसका प्रणाम भी उनको उचित प्राप्त होगा दोस्तों साथिसाथ जो काम पिछले कुछ समय से रुके हुए थे या अठके हुए थे उनके आज पूरे होने के योग बन रहे ह हैं आपकी योगता और प्रतीबा खुलकर लोगों के सामने आईगी अपने प्रती दुंदियों पर सफलता और आज आपको विजय प्राप्त होगी आप अपनी दिन चरिया वे आदतों का विशेश रुक से अवलेकन कर रहे हैं जिससे आपके व्यक्तित्व में आश्चार जनक निखार आएगा संतान किशिक्षा वे केरियर आदी से संबंदित भी कोई बड़ा निर्ने आज आप ले सकते हैं विद्यार्तियों की पड़ाई वे केरियर संबंदित समस्याओं का समाधान होगा जिससे सभी लोग रहत महसूस करेंगे आप भी अपनी कोशल करें बड़े बजर्गों का आशिरवाद वेक्रिपा भी आज आपके ऊपर बनी रहेगी स्वास्त में भी सुधार आने से आप अपने अंदर एक नहीं उर्जा महसूस करेंगे और पूरे आत्म विश्वास के साथ अपने कालरे के प्रती ध्यान देना सुरू करेंगे किसी रिष्टेदार से संबंदित कोई सुब समचार मिलने से बन में प्रफुल लता रहेगी दोस्तों साथी साथ आप लोग वेहवार कुशल होते हैं आप बुद्धी मता वेहोसियारी से भी सभी काम आज कर पाएंगे जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तों आज सामाजिक मान सम्मान प्राप्त होने की संभावना कम है इसलिए किसी भी कारे को इस्तिरता और गंबिरता पूरवक करें जिससे आपको कामियाबी और सम्मान प्राप्त हो सके सगे संबंदियों से संबंद खराब होने की भी संभावना बन रही है धन संचे करने का आज प्रियास विफल हो सकता है साफधान रहें साथि साथ आर्थिक मामलों में भी साफधानी बरतने की आपको आवश रखता है भाईयों से संपत्ती वे बटवारे संबंदित विवाद का हल किसी की मदद से हो जाएगा आप से संबंदों को ना बिगाड़ें युवा वर्ग आज आपको अपने क्रोध वे आक्रोस पर काबू रखना आवश रख हैं कैई बार जल्दवाजी वे अति उत्सा में बनाया गया खेल बिगड़ सकता है जिससे परिवारिक सुक्सांती भी प्रभाबित हो सकती हैं अपने लक्ष के प्रती पैनी नजर रखना आपके लिए अति आवश्चक हैं साति सात अजनवी वे ऐ परिचित लोगों से वेवार वे लेंदेन में सावधानी बढ़ते हैं आप किसी साजिस या फिर सडियंतर का शिकार भी हो सकते हैं इसलिए बहतर उपाए यह हैं कि आप बुरे लोगों की संगती से दूर ही रहें बड़े बज भूमी या वाहन को लेकर भी कोई बड़ा करज आपको लेना पड़ सकता है इसलिए अपने आर्थिक इस्तिति को ध्यान में रख कर ही खरीदारी संबंदित योजनाई बनाएं तो आप के लिए बहतर रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली हैं जीवन साती के साथ मधूर संबंद होने के साथ साथ आपको उनका शैयोग भी प्राप्त हो सकता है घर परिवार की शुक्ष विदा के प्रती आज आपकी प्रात्मिकता रहेगी पती पतनी के बीच संबंद मधूर रहेंगे परंतु संतान का कोई जिद्दीपन या नकारत्मक रविया आपकी चिंताओं का कारण बन सकता है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो वैपार के विस्तार संबंद ही नई संबहवना पर विचार होगा अपना पूरा जोस मार्केटिंग में तथा अपने संब्स्तार की योजना भी कार्य रूप में प्रणित होगी परन्तु उस योजना पर पुन्हें परिक्षन जरूर करें साथी साथ नोकरी में हलकी फुलकी परिसानियां भी आएंगी परन्तु आप अपनी बुद्धिमता और विवेक से सभी परिसानियों का हल बहुती सां कामलों में आपका स्वाबिमान आपकी उन्नती में बादख बन सकता है इसलिए अपने वहवार को थोड़ा लची लावना कर रखें यह ध्यान रखना आपके लिए अतियावशक है कि आपकी कोई महत्पपूर्ण वहवसायक गतिविदी आज लीक हो सकती है करमचारियों की गतिविदीयों पर आज आप नजर रखें परन्तु जद ही इस्तितियां काबू में आ जाएंगी इसलिए आप पूरे जोस से अपने काम के प्रती एक आगरचित रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तों अत्यादिक मेहनत की वज़े से ठकान वे दर्द जैसी समस्यां उत्पन हो सकती हैं सातिसात जादा गरिष्ट वे तला भुना भूजन खाने से भी आपको परेज करना होगा अन्यता पेट से समद्दित समस्यां उत्पन हो सकती हैं इसलिए आप सुपाच्य भूजन करें और सातिसात अपने इच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इश्रान आदिशे निर्वत रहोने के बाद भगवान बजरंग बली जी के मंदर जाएं और भगवान बजर दभाव से अवश्य करें और अपनी मनों काम नए मांगें या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चलने ही हैं समस्त परिशानियों का अंत और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कारने बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तो भगवान बजरंग बली का असिरवाद आपको प्राप्त हो शच्च दिल से कमेंट्स बोक्स में जै बजरंग बली अवश्य रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद